प्रथम तहल का न्यूज दस दिन के गनपती महत्साव को लेकर भक्तों में उत्सा उमंग देखते ही बन रहा है मूर्ती बेचने वाले राजसानी शिल्पकार तोनु ने गनपती महत्साव को लेकर जानकारी दी और कहा कि बीते दो सालों से करोना संकट के चलते किसी भी प्रकार की मूर्ती नहीं गई लेकिन करोना संकत से साने लोगों को निजात मिलने परिस्ताल गनपती महत्साव जिले में बड़ी धूमधाम से मनाया जा रहा है जिसे लेकर लोगों ने गनपती बपा की मूर्ती को खरीदना शुरू कर दिया है और बीते कई दिनों से लगातार भक्त गन गनेश की मू हो मैं विम्हितल के लिए इनको अपने घर में जिसार करते हैं तो सब्सक्राइब करते हैं चेम्नाजी में तो क्षुए करते हैं तो इसाव यह जिद्धानपवय इंट हो गया झौट तो यह जो मूर्ती जो आप बेच रहे हैं ये किसी के मूर्ती बेच रहे हैं आप तो क्या-क्या बनाते हैं मूर्ती में गनपती उस्सा वाहरा तो उसको लेकर त्यारियें की जा रही है कितने समय से आप ये मूर्ती का काम कर रहे हैं तो क्या-क्या-क्या साइज की मूर्ती हैं आपके पास सभी परगार की गनपती मूर्तिया हैं तो जो लोग पलवल के ले रहे हैं सभी यहीं से ले रहे हैं प्रथम तहलका के लिए पलवल से ब्यूरो रिपोर्ट कितने से ऑलगार के लगद तो कितने से भी तो कितने भी से घर रहżenोए